और खबरों में आगे बढ़ेंगे ACB में किसी IS अधिकारी की शिकायत कर ट्रैप करवाना किस तरह से एक परिवादी को भारी पड़ रहा है इसकी बानगी 12 कलेक्टर इंदर सिंग राव के ट्रैप मामले में देखी जा सकती है पुरा मामला 12 में पेट्रोल पंप की एनोसी जारी करने के एवच में घूस लेने के मामले से जुड़ा है जहां 10 दिसंबर 2020 को एक लाक चालीस हजार के रिश्वत लेने के एक आरोपी में कोटा ACB द्वारा ट्रैप किये गए बारा के ततकालीन कलेक्टर IS इंदर सिंग राव की गिरफतारी के बाद अभी तक इस पूरे मामले में परिवादी पेट्रोल पंप संचाला गोविन सिंग यादव न्याय के लिए दो विभागों के बीच चक्कर काट रहे हैं पूरा मामला पेट्रोल पंप की लिजडीट के निशपादन से जुड़ा हुआ है जहां मामल पाँच महइने बेज जाने के बाद भी परिवादी गोविन सिंग यादव निशपादन के लिए लगातार प्रशासन के चक्कर लगा कर दर-दर भटक रहा है परिवादी के दबाव बनाने के बाद मामले को लेकर वर्तमान जिला कलेक्टर पेट्रोल कम्पनी को पत्र लि के मगर अभी तक लीज डीट का निश्पादन कमपनी के द्वारा नहीं किया गया है वहीं पेट्रोल पंप कमपनी द्वारा छीपा बदोर तैसिलदार को पत्र लिखा गया है जिसमें राशी बताने के लिए कहा गया है तो वहीं परिवादी को अपने इस्तर पर राशी का प प्रक्रिया नहीं की जा रही है परिवादी कई मंत्रियों और सची बाले के कई बड़े अफसरों सी न्याय की गुहर लगा चुके हैं मगर अभी तक आश्वासन के सिवा उन्हें कुछ नहीं मिला है संपून परक्रिया लीज डीड उस भूमी के निश्वादन की लीज डीड की संपून परक्रिया आज उस केस के अंदर भूसकांट में जो जिला कलेक्टर बारा ततकालीं जिला कलेक्टर इंदर सिंग राओजी जो पांच महीने से जेल के अंदर बंद हैं उसके बावजू इस एंपनी को लेटर लिखा हुआ है कि आप एक महीने के अंदर इसके लेज़ीड निश्पादन करवाइई जिला क्लेक्टर को भी लेटर लिखे हुए दो महीने हो गए ہیں परंटु कम्पनी के दौरा अभी तक लेज़ीड निश्पादन कर भागा है